नमस्कार दोस्तों, आज हम जो करने जा रहे हैं वह क्लास अनलिमिटेड है। यानी दोस्तों क्लास अनलिमिटेड कहने का मतलब यह क्लास जो है आप या आपके भाई या कोई भी व्यक्ति इस क्लास को देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आपको आज हम जो बताने वाले हैं, आज हम बताने वाले हैं कि पौधों में जो parv sandhi होता है वह क्या होता है। तो दोस्तों आज हम पौधों में parv sandhi के बारे में हम समझेंगे। तो चलिए दोस्तों parv sandhi को हम लेकर देखते हैं कि आज हम क्या-क्या सीखने वाले हैं। तो दोस्तों उससे पहले आज हम सीखेंगे तना क्या होता है, और दोस्तों तना सीखने के बाद सीखेंगे कि parv sandhi जो होता है वह क्या होता है। यानी दोस्तों parv sandhi जो होता है वह क्या होता है, parv sandhi. तो दोस्तों आज हम तना और दोस्तों parv sandhi के बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों parv sandhi को समझने के लिए ना आपको तना समझना जरूरी है। तो चलिए दोस्तों हम तना समझ लेते हैं कि तना जो होता है वह क्या होता है। तो दोस्तों मैं बता देता हूँ कि तना जो होता है ना पौधा का मजबूत भाग होता है। पौधा जो होता है दोस्तों वह तना का मजबूत भाग होता है। यानी दोस्तों हम ये कह सकते हैं कि जहां से दोस्तों पत्तियां निकलती है ना दोस्तों, उसको कहते हैं हम क्या, तना कहते हैं। अगर आप इसका परिभाषा से समझना चाहते हैं तो दोस्तों आपके सामने जो है परिभाषा देखिए कुछ इस प्रकार से है। दोस्तों आपके सामने यह परिभाषा है कि तना जो होता है ना पौधा का दृढ़ भाग होता है। यानी दोस्तों तना जो होता है पौधा का मजबूत भाग होता है। बात करें इसका चित्र का दोस्तों, तो चित्र आपके सामने अभी हम लगा दे रहे हैं ताकि आपको समझने में थोड़ी सी प्रॉब्लम ना हो। तो दोस्तों आपके सामने यह जो चित्र है क्लियरली दिख ही रहा होगा आपके सामने। दोस्तों यह जो है आपको चित्र दिख रहा है या नहीं दोस्तों बताइए। यह दोस्तों आपके सामने जो है क्या है, फूल है। यह आपके सामने जो है दोस्तों क्या है, थोड़ी सी पेन की कलर चेंज कलर है। यह जो है दोस्तों क्या है, फूल है। क्लियरली यहाँ लिखा भी हुआ है फूल है दोस्तों। अब देखिए दोस्तों, और इसके बाद दोस्तों यहाँ जो है क्या है, यहाँ जो आपका है फल है क्लियरली। और दोस्तों यहाँ जो है आपका पत्ती है। यह जो हरा हरा जो दिख रहा है वह क्या है दोस्तों, पत्ती है। और दोस्तों यहाँ जो आपको दिख रहा है यानी दोस्तों यह जो है क्या है, यह आपको तना है दोस्तों। थोड़ी सी बड़ा कर ले रहे हैं, आपको दिखा या नहीं दिखा दोस्तों। यह जो है दोस्तों थोड़ी सी पेन की कलर चेंज कर ले रहे हैं। यह जो है दोस्तों क्या है, तना है दोस्तों। तो इतना आपको आया कि तना दोस्तों क्या होता है। तना जो होता है पौधा का सबसे मजबूत भाग होता है। एग्जाम्पल के लिए दोस्तों यह जो आपको दिख रहा है, यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो दिख रहा है दोस्तों, यह आपको तना है। क्लियर कि तना आपको समझ में आया या नहीं आया, वीडियो के कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि यह जो वीडियो है इसमें आपको तना आया कि नहीं आया। <coughs> तो दोस्तों अब हम जान लेते हैं तना के परिभाषा क्या हो सकता है। तो दोस्तों आपके सामने जो तना का परिभाषा है कुछ इस प्रकार से है। थोड़ी सी इसको हम छोटा कर ले तो बेहतर होगा। ठीक है दोस्तों, आपके सामने यह जो दिख रहा है परिभाषा, यह आपका तना का परिभाषा है। आप चाहे तो दोस्तों लिख सकते हैं। क्लियर दोस्तों? दोस्तों थोड़ी सी इसको हम साफ कर लेंगे तो बेहतर होगा। थोड़ी सी साफ कर ले तो क्या होगा, बेहतर होगा। तो चलिए इसको हम थोड़ा देर साफ कर ले रहे हैं, इसके बाद हम आपको कुछ बताने का प्रयास करते हैं। तो चलिए दोस्तों हो गया है साफ, और देख लेते हैं कि तना जो होता है उसका परिभाषा क्या हो सकता है। तो दोस्तों तना का परिभाषा आपके सामने ये रही। थोड़ी सी तना को हम ना बड़ा कर देते हैं, आपको दिखने में आपको थोड़ा सा बेहतर होगा, इतना आपको दिख रहा होगा। तो दोस्तों तना का परिभाषा है, तना जो होता है पौधा का दृढ़ भाग होता है, इससे पत्ते, फूल और दोस्तों फल उत्पन्न होते हैं। इससे ना मतलब जैसे ये है दोस्तों, तो इससे मतलब तना फूल पौधे होते हैं ना प्राप्त होते हैं। और दोस्तों पेड़ का बस ऐसे भी कह सकते हैं कि पेड़ का दोस्तों जमीन के ऊपरी का जो भाग होता है ना, मोटा भाग, जहाँ से शाखाएं निकलती है, यानी दोस्तों डाली, यानी ये कह सकते हैं ये जो डाली जो निकला दोस्तों, शाखाएं कहने का मतलब होता है दोस्तों डाली, शाखाएं कहने का मतलब डाली दोस्तों। यानी दोस्तों हम ये कह सकते हैं कि दोस्तों जमीन के ऊपर का जो मोटा भाग होता है जहाँ से शाखाएं निकलती है उसको भी हम कह सकते हैं तना। और दोस्तों तना को हम स्तंभ बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों? तना को बोलते हैं स्तंभ। तो आपको इतना दूर आया या नहीं आया हमको जल्दी से बतलाइएगा दोस्तों। तो आपको तना आ गई होगी। तो दोस्तों अब हम समझ लेते हैं कि parv sandhi जो होता है क्या होता है। तो parv sandhi जो होता है वह क्या होता है, चलिए इसको हम अब देख लेते हैं परिभाषा। तो दोस्तों parv sandhi को समझने के लिए थोड़ा देर हमको साफ करना होगा कि parv sandhi आखिर होता क्या है। दोस्तों आपके सामने यह जो परिभाषा दिख रहा है parv sandhi का, तो दोस्तों आज हम जो सीखने वाले हैं, क्या सीखने वाले थे? parv sandhi. parv sandhi तो दोस्तों parv sandhi को समझने से पहले, parv sandhi को समझने के लिए दोस्तों सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि पर्व जो होता है वह क्या होता है। दोस्तों हम वे पर्व का बात नहीं कर रहे हैं जो मनाए जाते हैं, हम पौधे में दोस्तों पर्व के बात कर रहे हैं और संधि के बारे में। यानी दोस्तों पौधों में हम parv sandhi क्या होता है क्या नहीं होता है इसके विषय में आज हम चर्चा कर रहे हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम पर्व को समझ ले रहे हैं, इसके बाद हम आपको संधि समझाने का प्रयास करेंगे और इसके बाद फिर दोनों समझाएंगे कि parv sandhi क्या होता है। तो दोस्तों वीडियो के लास्ट तक देखिएगा तो आपको मतलब आज के बाद समझ में आ ही जाएंगे। तो दोस्तों पर्व को समझ लेते हैं और वो भी दोस्तों चित्र के माध्यम से। तो दोस्तों हम चित्र आपके सामने दिखा रहे हैं और इसके बाद हम आपको समझाने का प्रयास कर रहे हैं। दोस्तों यह जो चित्र है आपका बांस का है। दोस्तों यह जो चित्र है आपका बांस का है। तो दोस्तों बांस में आपको क्या दिख रहा है, ये खाली स्थान जो दिख रहा है दोस्तों, यह आपको दोस्तों क्या है, पर्व है। क्लियर हुआ दोस्तों? यह जो है आपको दोस्तों पर्व है। यानी दोस्तों हम ये कह सकते हैं पर्व इसको कहते हैं दोस्तों, ठीक है। आगे हम अभी संधि बता रहे हैं कि संधि क्या होता है। पर्व एक और उदाहरण से समझाते हैं कि पर्व क्या होता है। तो चलिए हम एक और उदाहरण से समझाते हैं कि पर्व जो होता है वह क्या होता है। आपके सामने आपके सामने यह भी चित्र दिख रहा होगा दोस्तों, यह जो है बांस का चित्र है। तो दोस्तों ये इसको बोलते हैं पर्व। क्लियर दोस्तों, इसको बोलते हैं पर्व। इतना दूर आया दोस्तों, इतना दूर आया या नहीं आया दोस्तों? अब समझ लेते हैं दोस्तों कि संधि जो होता है वह क्या होता है। तो दोस्तों संधि कहने का मतलब होता है किसी दो चीजों का मिलान। संधि कहने का मतलब होता है दोस्तों किसी दो चीजों का मिलान को हम बोलते हैं संधि। क्लियर दोस्तों, संधि आपको समझ में आया है? जैसे किसी दो चीजों को मिलान को क्या बोलते हैं हम, संधि बोलते हैं। तो दोस्तों मान लेते हैं जब पर्व पर्व मिलेंगे तो दोस्तों आपको parv sandhi बनाएंगे। यानी दोस्तों जब एक पर्व, यानी थोड़ी सी पेन की कलर चेंज कर ले रहे हैं, जैसे हमने अभी बताया कि यह जो इस तरह से जो पौधा के होते हैं भाग, थोड़ी सी चित्र के माध्यम से समझाते हैं। तो दोस्तों यह जो चित्र आपको दिख रहा है, हमने भी बताया कि यह जो है दोस्तों यह आपको क्या है, यह आपको पर्व है।
समझे दोस्तों? तो दोस्तों पर्व पर्व मिलकर आपको कुछ बना रहे हैं। दोस्तों जब ये पर्व और ये पर्व, यानी दोस्तों ये और ये पर्व दोस्तों जब आपस में मिलेंगे तो आपको बनाएंगे parv sandhi. दोस्तों कहने का मतलब है, देखिए ये मिला, थोड़ी सी पेन की कलर चेंज कर रहे हैं दोस्तों, ये मिला, ये मिला, ये मिला और दोस्तों ये मिला, तो दोनों आपस में मिले तो दोस्तों यहाँ जो जुड़ा ना, जो दोस्तों यहाँ जो जुड़ा ना, यही हो गया आपको parv sandhi. क्लियर दोस्तों कि parv sandhi किसको कहते हैं। तो चलिए दोस्तों हम चित्र के माध्यम से parv sandhi को समझते हैं कि क्या होता है। दोस्तों यह आपको दिख रहा है, यही है आपको parv sandhi. समझे दोस्तों, यही है आपको parv sandhi. क्लियर? थोड़ी सी पेन की कलर चेंज कर ले रहे हैं तो आपको समझ में आया दोस्तों। यह जो है ना आपको parv sandhi है। क्या है? parv sandhi. तो आपको इतना दूर आ गया होगा। यह जो है parv sandhi. थोड़ी सी चित्र को हम बड़ा कर ले रहे हैं ताकि आपको समझाने में हमको बेहतर होगा। दोस्तों इसको थोड़ी सी साफ कर लेंगे तो और भी बेटर होगा। हम्म, थोड़ी सी साफा साफ हो गई, ठीक है। तो और दोस्तों हम थोड़ी सी और नया चित्र को देखकर हम आपको बतला रहे हैं। और भी चित्र जैसे कि थोड़ी सी किधर गई दोस्तों, एक बांस ही था जो में दोस्तों हमको parv sandhi मिला। और भी दोस्तों दुभ वगैरह होती है, यानी दोस्तों इसका चलिए अब हम परिभाषा से समझ लेते हैं कि जो parv sandhi होती है वह क्या होती है। तो चित्र को हम बगल में रखते हैं और समझने का प्रयास करते हैं। तो दोस्तों आपके हम बगल में अभी तुरंत जो है ना सामने चित्र लगा देंगे, अभी लगा दे रहे हैं। तो चलिए दोस्तों आपके सामने यह चित्र लग चुका है। अब देखते हैं दोस्तों परिभाषा। दोस्तों परिभाषा है तने में ना दोस्तों, तने में, तने में दोस्तों गांठ जैसी संरचना को दोस्तों हम बोलते हैं parv sandhi. यह दोस्तों तना में जैसे यह गांठ जैसी संरचना है ना दोस्तों, इसको ही बोलते हैं हम parv sandhi. क्योंकि दोस्तों पर्व से मिलकर बना है इसलिए यह क्या है, parv sandhi है, जिसको इंग्लिश में बात करें तो नो, नोड कहते हैं, नोड कहते हैं दोस्तों। और दोस्तों निकटतम दो पर्व संध्या के जो बीच होती है ना, यानी दोस्तों इसके, यानी दोस्तों इसके और इसके जो बीच का जो स्थान होता है आपको दोस्तों पर्व कहते हैं। हमने आपको अभी पहले ही बताया कि यह जो बीच का जो स्थान है ये इसको क्या बोलते हैं, पर्व बोलते हैं। इसको दोस्तों बोलते हैं पर्व, यानी दोस्तों इंग्लिश में बात करें तो इंटरनोड। क्लियर दोस्तों, आपको समझ में आया कि नहीं आया? तो दोस्तों इतना आपको आया कि नहीं आया। और दोस्तों पर्व जो संधियां हैं वह किन किन चीज़ों में होती है, तो चलिए दोस्तों आपके सामने ये रही उदाहरण कि दोस्तों पर्व संध्या जो है दुब घास में होती है।
पर्व संधियाँ जो होती है दुब घास में होती है। तो दुब घास में होती है दोस्तों, और इसके बाद होती है गन्ना में, और गन्ना के बाद दोस्तों होती है मक्का में, और मक्का के बाद दोस्तों होती है बांस में। तो दोस्तों और आदि में पाई जाती हैं क्या, पर्व संधियाँ। तो आपको पर्व संधि समझ में आ चुकी होगी दोस्तों कि आपके सामने जो यह यह जो चित्र है, यह आपको यह आपको जो चित्र दिख रहा है दोस्तों, यह जो गांठ जैसी जो संरचना है, यह आपको दोस्तों क्या है, यही तो है आपको parv sandhi, समझे दोस्तों। और इसके जो बीच का जो स्थान है ना फ्रेंड्स, इसके जो बीच का जो स्थान है ये आपको क्या है, पर्व है। तो आपको parv sandhi समझ में आया कि नहीं आया दोस्तों, जल्दी से बताइएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले और दोस्तों वीडियो कैसा लगा ये ज़रूर बता के जाइएगा। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।